जो आगे तीस तारीख को मझवा में है और आगे ये हमारा सम्मेलन चलेगा, मिल के लड़ेंगे और दस की दस भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे। एक साथ चार स्टेट का चुनाव नहीं करा पा रही है। One one election one nation की बात करना ये बेमानी है, झूठी बात है। अभी पठानकोट पे जो हमला हुआ था उसमें आईएसआई को किसने बुलाया था? जांच में आईएसआई को किसने बुलाया था? यही भाजपा सरकार ने बुलाया था ना। पार्लियामेंट में भी अटैक हुआ, किसके समय हुआ? भाजपा की सरकार में हुआ। आतंकवादी छोड़ने का काम भाजपा करती है, कांग्रेस आतंकवादियों को रगड़ती है, आतंकवादियों को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद करने का काम करती है।
उत्तर प्रदेश में दस सीटों पर उपचुनाव होना है और सपा आपको दो सीट दे रही है, आप पांच सीटों की मांग करें, क्या लगता है कितने सीटों पर बात बनेगी?
नहीं, ये हमने प्रस्ताव बनाकर अपना भेज दिया है। जो पांच सीटें भाजपा और उनके गठबंधन की सीटें थीं, उसका पांचों का प्रस्ताव हमने भेजा है कि वहाँ हम लड़ेंगे और वो पार्टी राष्ट्रीय नेतृत्व तय करेगा, निर्णय लेगा कि कितनी सीटें हमें लड़नी है, कितनी नहीं लड़नी है। और निश्चित तौर से हम लोग मजबूती से अपनी तैयारी कर रहे हैं। दस की दस पे हम लोगों ने संविधान सम्मेलन करने का भी मन तय कर लिया है हमारे नेतृत्व ने, और वहाँ पर हम अभी उनतीस तारीख से फूलपुर से शुरू करने जा रहे हैं, जो आगे तीस तारीख को मझवा में है और आगे ये हमारा सम्मेलन चलेगा। मिल के लड़ेंगे और दस की दस भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे।
अच्छा, one nation one election को लेकर मोदी कैबिनेट में मंजूरी मिल गई है, अब संसद में इसको पेश किया जा रहा है, क्या लगता है इस पे कांग्रेस का स्टैंड क्या रहने वाला है?
कांग्रेस का स्टैंड साफ है कि जो जो दल या जो सरकार एक साथ चार स्टेट का चुनाव नहीं करा पा रही है, one one election one nation की बात करना ये बेमानी है, झूठी बातें हैं।
अच्छा, गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि कांग्रेस और पाकिस्तान का एजेंडा एक है और राहुल भारत विरोधी ताकतों के साथ खड़े रहते हैं।
आप देख सकते हैं कि पाकि, पाकिस्तान हो चाहे आ, जो भी बाहर से आतंकवादी गतिविधियां चल रही हैं, उसमें सबसे बड़ा सबसे बड़ा योगदान किसका है? अभी पठानकोट पे जो हमला हुआ था उसमें आईएसआई को किसने बुलाया था? जांच में आईएसआई को किसने बुलाया था? यही भाजपा सरकार ने बुलाया था ना। अजहर मसूद को किसने छोड़ा था? अजहर मसूद को जो कंधार में छोड़ा गया, कौन से दल में हुआ था? किस दल की सरकार ने छोड़ा था? भाजपा की सरकार में अजहर मसूद को ले जाकर कंधार में छोड़ा गया। तो ये भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से ये अब आतंकवादियों के साथ मिली काम करती है। और आप देख सकते हैं पार्लियामेंट में भी अटैक हुआ, किसके समय हुआ? भाजपा की सरकार में हुआ। आतंकवादी छोड़ने का काम भाजपा करती है, कांग्रेस आतंकवादियों को रगड़ती है, आतंकवादियों को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद करने का काम करती है।
अच्छा, सिख और आरक्षण पर टिप्पणी देने के मामले में भाजपा राहुल गांधी पर हमलावर है और जगह जगह उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया जा रहा है।
नहीं, वो तो उनकी सरकार है, कुछ भी कर सकते हैं। एक व्यक्ति उनके दल का सहयोगी दल कहता है राहुल जी की जबान काटने की बात करता है, एक उनका मंत्री राहुल गांधी जी को आतंकवादी बोलता है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती है, क्योंकि वो मोदी जी करा रहे हैं, भाजपा करा रही है। तो राहुल जी के खिलाफ जितना भी ये षड्यंत्र करेंगे, आम जनता, देश की जनता ने जवाब चौबीस में दिया है और अभी दो स्टेट के चुनाव में देने जा रही है, हरियाणा में, जम्मू कश्मीर में, महाराष्ट्र में देगी, झारखंड में देगी, दस उपचुनाव यूपी में होने वहाँ देने जा रही है और आने वाले 2027 में उत्तर प्रदेश की विदाई कर देंगे हम लोग।
अच्छा, अ, अखिलेश यादव और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ में जिस प्रकार से बयानबाजी चल रही है उसको आप कैसे देख रहे हैं?
नहीं, व्यक्तिगत किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप नहीं लगाना चाहिए। इतना मैं कहना चाहूँगा कि इसमें पूरी तरीके से जो जनहित के जो जितने जो कार्य हैं, जो जनता के होना वो करना चाहिए, वो नहीं कर रही है सरकार। और अभी मैंने देख अभी मैंने देखा समाचार पे कि एक संभल में एक रेप पीड़िता के की गोली मारकर हत्या कर दी गई। तो ये समझता हूँ कि ये सब चीज़ों पे ध्यान देने की ज़रूरत है। व्यक्तिगत आरोप और प्रत्यारोप लगाने का समय नहीं है। कानून व्यवस्था जीरो हो चुकी है सरकार में, जंगल राज कायम है, महिलाओं के प्रति, बच्चियों के प्रति रेप की मानसिकता बढ़ती जा रही है, ये सब पे कार्रवाई करने की ज़रूरत है। और फर्जी इनकाउंटर, फर्जी जो मुकदमे जो खोले जा रहे हैं वो टोटल गलत है। और सरकार जनता, सरकार को जनता के हित में काम करना चाहिए, न कि किसी के ऊपर आरोप प्रत्यारोप कर लगाना चाहिए।
तो बिल्कुल ये थे हमारे साथ बातचीत करने के लिए अजय राय जी। इनका कहना है कि उत्तर प्रदेश में इस समय जंगल राज कायम हो चुका है, सरकार को इस पर काम करना चाहिए। श्रेष्ठ यूपी के लिए वाराणसी से सत्येंद्र कुमार नंदा।
यूपी की हर खबर देखने और उनसे अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल श्रेष्ठ यूपी को सब्सक्राइब और लाइक करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारे हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे।